आज हम Chicken Keema से बहुत टेस्टी एक Snacks recipe बनाएंगे। इसे बनाने में बहुत कम वक्त लगता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम Chicken Keema. अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर,
स्वाद के अनुसार हमें यहाँ पे नमक ऐड करना है।
एक चम्मच जीरा पाउडर, चम्मच Chicken मसाला पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर हम यहाँ पे डाल दिए हैं। तीन चम्मच हम यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब डालेंगे। ब्रेड क्रम्ब डालने से ये थोड़ा क्रंची बनता है और खाने का स्वाद बढ़ जाता है। डालेंगे कटा हुआ प्याज, एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट हम यहाँ पे ऐड करेंगे। चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप यहाँ पे रेड चिल्ली पाउडर या फिर हरी मिर्च को कट करके डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। Keema मसाला बनाते वक्त हम यहाँ पे पानी नहीं डालेंगे। Chicken Keema में ऑलरेडी पानी होता है। ब्रेड क्रम्ब के साथ सारे मसाले को भी ये ऑब्जर्व करेगा। ये मसाला रेडी करते वक्त अगर आपके हाथों में चिपचिपा लगता है तो आप यहाँ पे और थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब ऐड कर सकते हैं। देखिए मसाला रेडी हो गया है। अब इसको जिस साइज का बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। देखिए थोड़ा सा Keema मसाला को हम अपने हाथों में लेंगे। सा Keema मसाला को हम अपने हाथों में ले लिए हैं। देखिए इसी प्रकार से इसको बीच में से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और सेंटर में इस तरह सा थोड़ा सा प्रेस करेंगे। देखने में ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। देखिए हम इसको किस प्रकार की बना रहे हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत आसान है। जैसे कटलेट बनाते हैं आप इसको वैसे भी बना सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आने वाला। देखिए उतने Keema में हम यहाँ पे चार Snacks रेडी कर दिए हैं। बहुत ही ये खूबसूरत दिख रहा है। अब हम इसको ब्रेड क्रम्ब में डिप करेंगे। आप चाहें तो इसको सबसे पहले एग में भी डिप कर सकते हैं। देखिए इस तरह से ब्रेड क्रम्ब इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, फिर इसको चारों ओर इस तरह से घुमाएंगे, बीच में थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब को इस तरह से प्रेस कर देंगे और इसका लुक कितना सुंदर आया है। देखिए सेम प्रोसेस से बाकी Snacks को भी हमें इसी प्रकार रेडी कर लेना है। देखिए देखिए इसको बनाने में कितना कम वक्त लगता है। चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए हम कढ़ाई में तेल गरम कर दिए थे। चलिए अब हम इसको फ्राई करते हैं। फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को हमें लो मीडियम में रखना है। इसे फ्राई होने में लगभग चार से पाँच मिनट लग जाता है। ये देखिए Chicken snacks बनके हमारा रेडी हो गया है। आप इसे टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हैं। बस गार्निशिंग के लिए हम यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब डाल रहे हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है।
अगर आप मेरा चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर नए वीडियो आपके पास पहुंच सके। आप भी एक बार इसे घर में ज़रूर ट्राई करिए और कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you for watching.